पती आपके वस में नहीं हाँ मेरा पती मेरे वस में नहीं है कोई शर्म की बात नहीं क्योंकि अब तो खुले आम तमाशा होता है शादी हुई थी मुहले वाले लोग जुडे थे सभी देखने आये थे क्या खूब जोड़ी है आपकी संसार की सबसे खूबसुरत जोड़ी थी आप दोनों की ऐसा कई लोगों ने कहा था और अब उन्हें के घर तक पहुचती है आप दोनों की लड़ाई जगरे की आवाज पती कहता है असंद नहीं हो मुझे तुम तुम मेरी बस की बाहर वो तुम्हारी दुबान अच्छी नहीं तुम देखने में अच्छी नहीं तुम्हारी आदते अच्छी नहीं तुम में कोई ऐसी बात नहीं कि मैं तुम्हारे साथ रहू जबकि आप रूपवती हैं आप एक अच्छी घर की बेटी हैं आप बहुत अच्छी वहू है, परन्तु आपके पती को आप पसंद ले, आप क्या करे, खुद को आखित कैसे बदले, कैसे बदले अपनी आदतें, अपनी आवाज कैसे बदल लो, मेरा जो रूप है मैं उसे कैसे बदल लो, और क्या बदलने से सब कुछ ठीक हो जाएगा, नहीं मेरी बेहनों, आपको नहीं बदलना है खुद को, आपको बदलना है इस सिचुएशन को, आपको बदलना इस माहौल को, जो ये विसाथ तो हो गया है माहौल, आपके पती और आपके बिच ये जो प्रेम था, आबार प्रेम, लग गई है उसको किसी की कड़ी नजर, अब क्या करें? समझा कर ठक गए, हर मुम्किन कोशिस की, सेवा की, प्यार की, लेकिन वो आपके कंट्रोल में नहीं आ रहा गबराना नहीं है और रोना तो बिल्कुल नहीं है पहले भी कही हूँ, जब भी कोई समस्या हो, उसे समझ ये, उसका निवारन ढूंड ये, रोना नहीं है जब भी और ते रोती है और अपने ही आचल से खुद के आशु पोच्ती है, तो उसका राहू नौगुना अधिक त्रिव हो जाता है राहू को तो आप दिन रात मजबूत कर रहे हैं, फिर कहां सी सिच्वेशन ठीक होगी अज्जो उपाय लेकर आई हूँ, अज्जो वशी करन लेकर आई हूँ, अधुथ है बहुत छोटा है, बहुत समानने है, और उसका फल, उसका चमतकार इतना अधुथ है कि देखते रह जाएंगी सबसे पहले, जान लेजिए, मैं गौन हूँ, नमसकार दोस्तों, मैं हूँ खुश्बु सिंग, बहुत स्वागत, बहुत अभी देंदन करती हूँ आप सब का जोतिश ज्यान में कैसे हैं मेरे भाईयों, कैसी हैं मेरे बहनों, मेरे कमेट सेक्शन में जै माता दी हरहर महादय अवश्य लिखे, अपने ख्यारियत मुझे जरूर बताया पड़ती हूँ, हाथ की रेखाएं पड़ती हो जैनों कुंडली, मस्तक की रेखाएं पड़ती हूँ, करम है कृपा ह मैं सुखी हूँ, मैं सौभाग्यवती हूँ, कोई समस्या नहीं मुझे, दिन भर में 5-7 बर ऐसे ही कह देजिए, मैं बहुत खुश हूँ, रभू सुंदल हूँ, मेरे पती मुझे बहुत प्यार करते हैं, दिन भर में ऐसे ही, ये सकारात्मक बाते कहते रहें, देखे चमरका है, बात करें हूँ, कला की, जगड़े की, बहुत ज़्यादा जगड़े हो रहे हैं, दूर दूर मुहली में घर तक आगाजे जाती हैं, आपकी इजदत की तो बैंड बजी ही गई है, आपके माता पिता भी बहुत शर्मिंदा है कि किस लड़के को हम अपनी बेटी सौंप अब क्या करें, घर बस चुका, कुछ बर्स बीच चुके, बच्चे हैं, अब पीछे हटने का सवानी रही हूँ, इसे ही सुधाना है, महस एक मंत्र आज आपको बता रही हूँ, यह मंत्र मैं अभी बोल नहीं रही हूँ, स्क्रेन पर मोटे मोटे अक्षरों में मंत्र मंत्र डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, और यादी आप वीडियो को स्किप नहीं करते हैं, तो मंत्र यहां स्क्रेन पर भी है, चलिए सबसे पहले जान लेते हैं, किस दिन करना है हमें यह वशिकरन, किन-किन चीजों की अवशक्ता हमें पढ़ेगी, और फिर जानते है कैसे करें, बहनों मेरी सबसे पहले निराश न हो, हर आदे घंटे पैतालिस मिनिट के बाद मुझ को एक बार जुठा कर ले, घुट पानी ही पेले, सुक्र एक्टिव रहेगा, रोना नहीं है, और सुरिंगा भरपूर करना है, सिंदूर लगाने हैं, अच्छे से यारिंग अच्छी साड़ी पहने हैं, तकलीफ नहीं है, आपको कुछ ऐसी, उजड कर नहीं रहना है, बालों में कंगे रेकिया, आपने वोट सूख रहे हैं, ना काजल है, ना मिंदी है, ना सिंदूर है, ऐसे तो आप अपना सुग्र बिकाड रही है, गुरू कमजोर होता जा रहा याफिर कोई उपाई, कोई वसीकरन कैसे कारे करेगा, अपने रूप को निखा रहे हैं, आप बेहत खुबसूरा थे हैं, हमेशा इस बात को याद रखिए, मुस्कुराइए, मैं बहुत अच्छी हो, दिन भर बोलिए, खुश हो मैं, चलिए, लाल बस्तर पहनना है, विकल ऐसे होते नहीं है, इसलिए मैंने कहा, नहीं तो विकल्प में लाल, दूसरी बात, यह पदी वशीकरन है, यह पत्नी वशीकरन नहीं है, यदि कोई भाई है ऐसे मेरे, जिनकी पत्नी उनको परिशान कर रहे है, चोड़कर चली गई है, तो यह मंत्र काम नहीं करेगा, यह क अपने लिए ले ले, मादुलगा की कोई तश्वेर या मूर्ते ले ले ले, जो आपके घर में है बढ़ी, आपको उठाकर भी नहीं लाना को, जो रूमें लगी है, तो लगी है, आपको एक इत्र लेने है, बिल्कुल खुश्बुदार इत्र अच्छी, जो आपको पसंद हो, अपने पसंद से ले ले ले, महंगी ले ले ले, तभी पिस तस्ती घडिया जिसमें बद्बु आ रहे है, लगे यह तो भगवान को चड़ाना ऐसा ना करें, सुक्र बढ़ाना है, सुक्र तेजी से ऊपर चड़ेगा, भागे, तामपत्ती सुख मिलेगा भागर, महंग ले, जिसे सुमने से आप प्रशन हो जाए, आपका मन बेलकूल बहुत अच्छा हो जाय हर्षित हो जाय ऐसा इतर ले, लाल सिंदूर ले उमाके लिये, गुलाब की इस्टिक लें, जो धुब की इस्टिक होती है न, वो थोड़ी सी गुलाब की इस्टिक लें बस, हमें मंत्र चाप करना है, कुछ फूल ले ले, मादुरुगा को चढ़ाने के लिए, जो फूल आपको पसंद हो अब लाल उडुल का फूल चढ़ा सकती है, गेंदे का फूल चढ़ा सकती है, कोई भी फूल हो बस, मादुरुगा को चढ़ाने के लिए, आपको किसी सामान की, कोई अविशक्ता नहीं किस दिन से प्रारंब करें, या केवल और केवल यह मशिकरल सुक्रुबार से प्रारंब करना है साथ दिनों में पति आपकी मुठी मना आ जाया, आपकी बोली ना बोलने लगया, आपके चारों और चकर ना लगाने लगये, तो कहिए, यह अधूद मंत्र है किस माला से करनी है? बेहनों मेरी ध्यान से सुनिये, केवल और केवल बिना किसी विकल्प के, इस फटिक की माला से हमें यह मंदर का जाब करना है, तो आपको एक इस फटिक की माला ले लेनी है जब में है तो बहुत अच्छी बात है नहीं है तो पुझा समागरी की दुकान में बड़ी आसानी से बड़ा सस्ता भी इस फटीकी माला मिल जाती है कोई जप नहीं करने कोई प्रांथ परतिष्ठा नहीं करने पस माला खरीद कर लेकर आजानी है जब इस गंडे पहले इस माला को साफ करके धोकर पूझा रूम में अवसे रख दे सकरात्मक शक्तियां इसके साथ वैसे भी जुड़ जाती है सुकुरवार के दिन बंद शांत कर ले में लाल बस्त्र पहन या गिरवा बस्त्र पहन ले खुब सुंदर से सिंकार करें सजे बिल्कुल जह। गएर पर आप पॉड़ेस्टो लगाती हैं नहीं जो हमारी धर्म में देवियां होती है मादुर्गार है मालक्षमी है आपने किसी की तस्विय देखी है कि जिसमें चूड़ियां कम पहनी हो सिंगार ना हो नत्थ ना हो माकूत सिंदूर ना हो ऐसी कोई तश्वियर देखी है क्या क्योंकि वह तो बहुत रूप होती है उनसे तो जादा सुन्दर कोई है यह नहीं पिर उने इन सब चीजों की क्या हो शकता है कली में माला नहीं ना वो प्रतीक है कि औरतें जब भी स्रिंगार करें दामपत्ति सुक के लिए या सुक्र को मजबूत करने के लिए तो सोला सिंगार करें इसका भी अपना महतु होता है इस वीडियो में हम दूसरी बात करेंग मादूर्गा की प्रतीमा या तिस्विर के शामने मन शांत प्रशन होकर बैड़ जाय लाल या गेरवा वस्तर धारन कर लें मादूर्गा को पुस्व सिंदूर और इत्र चढ़ा कर उनकी पूजा करें बिल्कु साथरन तरीके से पुस्व बिल्कुल इतना चढ़ा है कि फैल आ दे और यह तरफ चरहा भी दे मां को ब सुनल दलाओ आ को आया है जलाओं या वर जो शुश्म पर आ जकता हूं अब जो मैं मंत्र लिख रही हूँ स्क्रीन पर इसे आप पेपर में लिख ले ले अपने तरीके से इसे पेपर में लिख ले आपको पांच माला यानि 108-108 करके पांच बार 540 बार इस मंत्र को बिलकुल अस्थिर से अपनी जिवा चलाने की पे जरूरत नहीं है मन ही मन इस माला को आपको जब करनी है जिस मुख से पते इसे बात करते हैं उसी मुख से आपको जबना है यदि आप मन ही मन नहीं बोल पाते हैं आपको लगता है कि मन ही मन बोलने से मेरे दिमाग में बहुत सारी ख्याला दाते हैं तो मैं जुबान से बोलना चाहती हूं तो बहुत धीरे बोलें कितना धीरे बोलें कि किवल आप ही सुनें साने चिला चिला कर मंत्र पढ़ रही हूं मुहला भी सुन रहा है घर में सुन रहा है बच्चे सरी नहीं जितना मद्ध हम बोलेंगे मंत्र उतना एक्टिव होगा और ना अगर आप जिबा चलाएं मन ही मन जब कर लें तो मट पूछिए पांच माला आपको सुप्रवार से प्राणब करके नित्ते साथ दिनों तक पांच-पांच माला आपको इस मंत्र को मेरी बेहनों नित्ते जब करें बिल्कुर ऐसे तारीक से प्राणब करें कि इन साथ दिनों में आपकी पीरियोड्स ना आ जाए क्योंकि मादूर्गा के समक आप कर रहे हैं स्वक्ष्ख हो मन्, स्वक्ष्ष होतन। कि ये वाट साथ दिन करने मात्र से चाहे परदेश वैस्पस आहू पती क्यों ना ? फोन करेगा भाग कराएगा सम्माल के साथ आपको ससुराल लेकर जाएगा और अगर यदि आप रहती हैं पती के साथ ही प्रेम नहीं है देखिए कैसे आपकी और आपकी दिशा में मुड़ जाता है आपका पती वस्ते करें या तो भूत वशिकरन और अपना उनभव मुझे कि लिखना ना भूलें रखी आपना खायाल रखी आपनो का खायाल बहुत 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 देने वाद